Rahul Gandhi विवादों की आंधी बन चुके हैं। विदेशी दोस्त हों, विदेशी एजेंसियां हों, विदेशी चैनल हों या फिर विदेशी जमीन हो, किसी का भी दुरुपयोग करके भारत को बदनाम करने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे। मुझे लगता है अपनी नाकामियों को छिपाने के लिए एक सुनियोजित तरीके से विदेशी सरजमीन से Rahul Gandhi जी ने भारत को बदनाम करने का ठेका ले रखा है। उनकी भाषा, उनके विचार, उनकी कार्यशैली सब कुछ संदिग्ध सी है। और अगर ये पहला समय नहीं, ये बार-बार राहुल जी ने किया है। जब कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया तब भी भारत की वैक्सीन पर प्रश्न चिन्ह खड़ा किया। कहीं से अतिक्रमण हुआ तो जाके Rahul Gandhi जी ने भारत की सेना की ऊपर प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया और जाकर चीन के अधिकारियों के साथ जाकर बैठ गए। हमारे सेना के जान जवान शहीद हो गए तो कहते हैं कार बम में कुछ लोग मर गए। ये क्या ये सोच Rahul Gandhi जी की भारतीय सेना के प्रति है? कभी हमारे सैनिकों को बदनाम करने के लिए कहते हैं कि उनको थप्पड़ पड़े, क्या-क्या कहते हैं। और इतना कमजोर congress party हो सकती है, भारत नहीं है, क्यों अमेरिका को हस्तक्षेप करने के लिए कहें। मैं इतना ही कहूंगा, राहुल जी, भारतीय लोकतंत्र भी मजबूत है, भारत के लोग भी मजबूत है, भारत की सेना भी मजबूत है और भारत के पास आज एक ऐसा नेतृत्व है जो ताकतवर भी है और दूरदृष्टि भी है। और दुनिया भर के नेतृत्व ने कहा कि हमें भारत में विश्वास है, मोदी जी पर विश्वास है। आप भारत के साथ विश्वासघात मत करिए Rahul Gandhi जी। आप भारत की विदेश नीति पर आक्षेप आपके निम्न बौद्धिक स्तर का परिचायक है। कभी दूसरी जमीन पर जाकर अपने देश को बदनाम करने का काम जो आप करते हैं, झूठ फैलाने का काम जो करते हैं, इसको कोई मानेगा नहीं। जो स्वयं भ्रष्टाचार के चलते बेल पर हों, वो दूसरों के प्रति भी और संवैधानिक संस्थाओं के प्रति उनके शायद विश्वास ही खत्म हो गया है। और ये शायद इस पार्टी में पहले भी रहा, जब यहां के मुद्दों को यूनाइटेड नेशन में ले जाना और अब भारत के लिए दूसरे देशों को हस्तक्षेप करने के लिए कहना, ये गुलामी की सोच से शायद बाहर नहीं आ पाए। और आजादी के पचहत्तरवें वर्ष में मैं इतना ही कहना चाहता हूं, मोदी जी ने कहा है कि गुलामी की सोच से बाहर आना चाहिए, उस मानसिकता से आजादी पानी चाहिए। राहुल जी, आप भी पा लीजिए।